प्लेबैक मेनू के लास्ट में जो ऑप्शन है D P O F print order. D P O F print order means guys, आप अगर NIKON के इनबिल्ट कैमरे से अपने फ़ोटोज़ को प्रिंट करना चाहते हो या तो फिर प्रिंट करने के लिए सेलेक्ट करना चाहते हो तो आप यहाँ से कर सकते हो। वैसे इस ऑप्शन का कोई यूज़ नहीं करता है क्योंकि सब लोग अपने लैपटॉप या तो फिर सिस्टम से ही प्रिंट करते हैं अपने फ़ोटोज़ को, बट ये ऑप्शन है तो इसके बारे में मैं बता देता हूँ। इसके अंदर जैसे ही आप एंटर करोगे, एंटर करने के बाद आपको दो ऑप्शन और शो करेंगे, select slash set, deselect all. Select slash set के अंदर जैसे ही आप एंटर करोगे तो आपके कैमरे में जितने भी सारे फ़ोटोज़ है उस फ़ोटोज़ का लिस्ट आ जाएगा एंड आप वहां से अपने फ़ोटोज़ को सेलेक्ट कर सकते हो। एंड ये डिसेलेक्ट ऑल मीन्स जितने भी फ़ोटोज़ आपने सेलेक्ट किए प्रिंट के लिए या तो फिर प्रिंट देना चाह रहे हो उसे आप डिसेलेक्ट कर सकते हो। तो इस सेलेक्ट सेट के अंदर जैसे हम एंटर करेंगे गाइस, ये हमारे NIKON कैमरे के अंदर जितने भी सारे फ़ोटोज़ हैं वो यहाँ पे शो हो जाएंगे। आप यहाँ से फ़ोटोज़ को देखकर सेलेक्ट कर सकते हो। सेलेक्ट करने के लिए गाइस आप इस जूम आउट वाले बटन को एक प्रेस करके मल्टी डायल वाले बटन को आपकी साइड अगर आप एक बार प्रेस करोगे तो वो फ़ोटो सेलेक्ट हो जाएगा, आप यहाँ पे देख सकते हो। एंड उस फोटोज़ को आप जूम करके देखना चाहते हो तो इस जूम इन वाले बटन को दबा करके आप उस फोटोज़ को जूम कर सकते हो एंड जूम करके देख सकते हो गाइस। एंड इस ओके वाले बटन को दबा करके आप सेट कर सकते हो, यानी कंफर्म कर सकते हो अगर आप प्रिंट देना चाहते हो तो। सो गाइस, NIKON के प्लेबैक मेनू के अंदर जितने भी सारे ऑप्शन होते हैं वो मैंने आपको बता दिया है। उस ऑप्शन के अंदर जितने भी सारे ऑप्शन हैं उनका क्या काम है, आप उसको कैसे अपने अनुसार कस्टमाइज कर सकते हो, अपने अनुसार सेट कर सकते हो, सारे फंक्शन का क्या मतलब है गाइस उसका डिटेल से मैंने आपको बता दिया है। सो नेक्स्ट आने वाले वीडियोस में मैं आपको बताऊंगा कि photo shooting menu, movie shooting menu, custom setting menu, setup menu, retouch menu, my menu, इन सारे मेनू के अंदर जितने भी सारे ऑप्शन हैं, auto focus control, movie shooting slash display, इन सारे ऑप्शन के अंदर जितने भी सारे ऑप्शन हैं उनका क्या काम है, आप उसे अपने फोटोग्राफी में कैसे यूज कर सकते हो, ये मैं आपको आने वाले नेक्स्ट वीडियोस में बताऊंगा। सो गाइज, ये जो सीरीज चल रहा है वो NIKON का चल रहा है। आने वाले टाइम में गाइज कैनन के ऊपर भी सीरीज स्टार्ट होगा। कैनन के five D, M fifty, E O S R, ये सारे कैमरे के अंदर जितने भी सारे फंक्शन सेटिंग्स होते हैं उन सारे सेटिंग्स का क्या मतलब है गाइस वो कैनन के आने वाले सीरीज़ में मैं आपको बताऊंगा। सो आप एक कैनन यूज़र हो तो मेरे आने वाले वीडियोस का वेट कर सकते हो। आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन वाले बेल को प्रेस करके रख सकते हो ताकि कैनन का जब सीरीज आए तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। एंड अगर आप एक NIKON यूज़र हो तो आप सब्सक्राइब करोगे ही।